वो नेता है, नेता कुछ भी बोल सकता है। हम लोग पार्टी चलाते हैं, हम लोग कार्यकर्ता हैं। कार्यकर्ता को नेता पर कोई प्रतिक्रिया देने की जरूरत नहीं है और इतना कोई भारी वो नेता नहीं है कि उन पर प्रतिक्रिया दी जाए। जब रुपया डॉलर के मुकाबले गिर रहा था तो गई थी वाशिंगटन, और वाशिंगटन में पत्रकारों ने पूछा कि रुपया क्यों गिर रहा है, तो उन्होंने कहा कि नहीं, आपकी समझ गलत है, रुपया नहीं गिर रहा है, डॉलर मजबूत हो रहा है। आप जिस देश के वित्त मंत्री हैं, इतना बड़ा घोटाला हुआ, एक विपक्ष के नेता को का अगर 500 करोड़ रुपए का और 50 करोड़ रुपए का कोई शेयर खरीद ले तो उसके यहाँ ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स सब भेज दीजिएगा। और देश के वित्त मंत्री बोल नहीं रही हैं कि इस घोटाला करने वाली कंपनी पर क्या कार्रवाई हम कर रहे हैं।
नमस्कार, मेरा नाम उत्कर्ष है, आप Live Cities देखना शुरू कर चुके हैं। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh से जब ये सवाल पूछा गया कि बिहार के नेता प्रतिपक्ष Vijay Sinha कह रहे हैं कि बिहार सरकार मुसलमानों को मदरसे में जो पैसा देती है वो पढ़ाने के लिए नहीं बल्कि प्रशिक्षण के लिए, पीएफआई के प्रशिक्षण के लिए देती है, उसको लेकर साफ उन्होंने कह दिया है कि ज़रा Vijay Sinha से ये पूछ लें कि किस तरीके से कॉरपोरेट घराने में इतनी बड़ी लूट हो रही है, किस तरीके से निर्मला सीतारमन वित्त मंत्री हैं वो बयान नहीं दे रही हैं, अडानी अंबानी के शेयर्स किस तरीके से इतने उछल रहे हैं। इतना ही नहीं, कई मुद्दों को लेकर उन्होंने बयान दिया है। क्या कुछ कह रहे हैं, पहले आप सुने। पैसा दिया जाता है मदरसे में।
अरे पहले विरोधी दल के नेता ये जवाब देना कि इस देश में जो इतना बड़ा कारपोरेट फ्रॉड हुआ है, इस पर पूरी सरकार चुप क्यों है? पूरी सरकार क्यों चुप है? एक दो दिन के अंदर जब हिंडनबर्ग का खुलासा हुआ और दो दिन के अंदर एलआईसी को अठारह हजार करोड़ रुपए का घाटा हुआ शेयर में, एलआईसी का उस अदानी ग्रुप के शेयर में लगभग बयालीस हजार करोड़ रुपए का शेयर है, इन्वेस्टमेंट है, निवेश है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का निवेश है। किसके इशारे पर यह निवेश हुआ है? जो अदानी समूह है उसने कौन सा क्रांतिकारी ऐसा व्यापार किया है, मिरेकल जिसको कहते हैं, जो रातों रात उनका शेयर जो है 2000 का शेयर 6000 हो जा रहा है, 1200 का शेयर 5000 रुपया हो जा रहा है। क्या बात है? ये यही घोटाला है और पूरी सरकार चुप है,
चर्चा नहीं
चर्चा नहीं हो रही है। चर्चा से क्यों भाग रहे हैं भाई? अगर मन साफ है तो चर्चा से क्यों भाग रहे हैं? संसद में चर्चा कराइए।
वित्त मंत्री का बयान देख रहे हैं, अर्थव्यवस्था पर कोई प्रभाव नहीं है। अरे अर्थव्यवस्था पर प्रभाव है कि नहीं है, ये तो चर्चा में पता चलेगा ना। आप जिस देश के वित्त मंत्री हैं, इतना बड़ा घोटाला हुआ, एक विपक्ष के नेता को का अगर 500 करोड़ रुपए का और 50 करोड़ रुपए का कोई शेयर खरीद ले तो उसके यहाँ ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स सब भेज दीजिएगा। और देश के वित्त मंत्री बोल नहीं रही हैं कि इस घोटाला करने वाली कंपनी पर क्या कार्रवाई हम कर रहे हैं। काहे चुप है? क्या रिश्ता है? किसका संरक्षण प्राप्त है उस ग्रुप को? जिस ग्रुप, जो ग्रुप 2014 में हिंदुस्तान के पूंजीपतियों में नौवें स्थान पर था और 8 साल के अंदर 2022 में विश्व में तीसरे स्थान पर पहुँच गया। ऐसा कौन सा चमत्कारी व्यापार उसने किया उस कंपनी ने कि इतने बड़े धन के मालिक बन गए वो? तो ये सब मामला कहीं नहीं है। एलआईसी में किसका पैसा इन्वेस्टेड है? किसका पैसा इन्वेस्टेड है? अगर एलआईसी का पैंतीस हजार या चालीस हजार करोड़ रुपया अगर डूबता है और अठारह हजार करोड़ रुपए का अगर नुकसान हुआ दो दिन के अंदर एलआईसी को, किसका पैसा डूबा? एलआईसी में जो पैसा है वो कोई सरकार का पैसा है? नहीं, वो हम आप और जो लोग अपने जीवन की सुरक्षा के लिए, अपने परिवार की सुरक्षा के लिए जो निवेश करते हैं वो पैसा वहां है। उस पैसे के साथ आप मजाक करना और चर्चा नहीं कराइएगा। कहां ले जाइएगा देश को? एक हर्षद मेहता का कांड हुआ, कितना दिन संसद में चर्चा हुई थी? एक तुलाराम का कोई कांड हुआ था जब स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी जी देश के प्रधानमंत्री थी, कितना दिन संसद में चर्चा हुआ था? आप इतना बड़ा घोटाला हुआ है, चुपचाप बैठे हुए हैं, कोई प्रतिक्रिया भी नहीं आ रही है सरकार की तरफ से। वित्त मंत्री भी कर रही है अर्थव्यवस्था खराब है। वित्त मंत्री का तो भाषण का बातें छोड़ दीजिए। कुछ दिन पहले हम देखे थे जब रुपया डॉलर के मुकाबले गिर रहा था तो गई थी वाशिंगटन, और वाशिंगटन में पत्रकारों ने पूछा कि रुपया क्यों गिर रहा है, तो उन्होंने कहा कि नहीं, आपकी समझ गलत है, रुपया नहीं गिर रहा, डॉलर मजबूत हो रहा है। तो ये तो समझदारी है उनकी, और ये देश को चलाने का उनका नजरिया है, तो उनसे कल्पना भी करना बेकार है। लेकिन ये सब चीज छिपेगा नहीं। इस गरीब लोग, इस देश के गरीब लोगों का पैसा एलआईसी में इन्वेस्टेड है और ये गरीब परिवार प्रभावित हो रहे हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आज हम अगर लोन लेने के लिए जाएं पांच करोड़ रुपया, तो पांच महीना दौड़ना पड़ेगा।
और हजारों करोड़ रुपया का लोन उनको सैंक्शन हो जा रहा है उसी शेयर के बाजार पर, जो शेयर का बाजार पूरी जालसाजी से उछाला गया और एक बार भत से गिर गया नीचे। तो ये सब तो सब सामने आ रहा है। इसलिए नेता प्रतिपक्ष से जाके ये सब प्रतिक्रिया पूछिए। और वो नेता है, नेता कुछ भी बोल सकता है। हम लोग पार्टी चलाते हैं, हम लोग कार्यकर्ता हैं, कार्यकर्ता को नेता पर कोई प्रतिक्रिया देने की जरूरत नहीं है। और इतना कोई भारी वो नेता नहीं है कि उन पर प्रतिक्रिया दी जाए।
तो आपने साफ सुना किस तरीके से अडानी अंबानी का जिक्र कर रहे हैं और कह रहे हैं कि किस तरीके से वो इतने साल में ही विश्व के तीसरे चौथे सबसे अ, अमीर व्यक्ति बन गए। ये किस तरीके से हो रहा है? और जब भी ये चीज़ निर्मला सीतारमन से पूछा जाता है तो उन्हें कुछ पता ही नहीं होता है। ये उन्होंने यह भी कह दिया है तंज कसते हुए देश के वित्त मंत्री पर कि जब निर्मला सीतारमन से अमेरिका में ये सवाल पूछा गया कि विदेशी मुद्रा के बजावते हिंदुस्तान की बात की जाए तो उसके पैसे यानी कि इंडियन रूपी की वैल्यू कम हो रही है, तो उन्होंने साफ कह दिया था कि इंडियन रूपी की वैल्यू कम नहीं हो रही है बल्कि डॉलर जो है वो ज़्यादा ताकतवर हो रहा है। तो ऐसे वित्त मंत्री को मैं क्या कहूँ। कई मुद्दों को लेकर Vijay Sinha के बयान पर खुद केंद्रीय मंत्री को और केंद्र सरकार को घेरते नजर आए Lalan Singh. वहीं उन्होंने यह भी कह दिया कि कोई बहुत बड़े नेता नहीं है Vijay Sinha जिनको मैं बयान दूं या उन पर मैं प्रतिक्रिया करूं। फिलहाल खबर में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।